Hello and welcome to Digi English Hub. प्यारे बच्चों, आज हम class 7 JCERT English text book Dahlia के Unit 3b में दी गई कविता where the mind is without fear को समझेंगे। तो पोएम का नाम है where the mind is without fear और इस पोएम के पोएट हैं रविंद्रनाथ Tagore. आपने इनका नाम सुना होगा क्योंकि इन्हीं के द्वारा हमारा राष्ट्रगान रचित है, जनगण मन, जो आप सुबह की प्रार्थना में अपने विद्यालय में गाते होंगे। तो रविंद्रनाथ Tagore के द्वारा लिखी हुई ये कविता है। आपके किताब में इस बॉक्स में आप देख सकते हैं कि जो कवि हैं, लेखक या कवि यहाँ, because उन्होंने ये कविता लिखी है, उनके बारे में कुछ जानकारी दी हुई है। चलिए हम पहले इसको पढ़ते हैं और फिर हम कविता को समझने का प्रयास करते हैं। रविंद्रनाथ Tagore, और यहाँ ब्रैकेट में जो दिया हुआ है बच्चों, उनकी जन्मतिथि और उनकी मृत्यु तिथि, यानी मई 7 1861 उनकी जन्मतिथि है, बर्थ डेट, और अगस्त 7 1941 उनकी मृत्यु हुई। Founded Shantiniketan in Bolpur, West Bengal, which promoted ancient methods of teaching. तो रविंद्रनाथ Tagore के द्वारा ही शांतिनिकेतन नाम के एक स्थान की स्थापना की गई जो कि बोलपुर वेस्ट बंगाल में स्थित है। और यहाँ पे गुरुकुल पद्धति से, जो हमारे पुराने समय की पद्धति है, उस पद्धति से बच्चों का शिक्षण करवाया जाता है। अब Tagore की लिखी हुई कुछ फेमस वर्क्स या कहानियाँ जो क्या थे, उनके नाम यहाँ दिए हुए हैं, आप इन्हें याद रख सकते हैं। काबुलीवाला, पोस्ट मास्टर या गोरा। फिलहाल आप ये तीन नाम याद रखें, आगे भी आपको और नाम मिलेंगे आप जब उच्च कक्षाओं में जाएंगे। He won the Nobel Prize for Literature in 1913 for his collection of poems Gitanjali. उनकी कविताओं का जो संग्रह था उसका नाम था गीतांजलि, और इस कविता के संग्रह के लिए, जिसमें यह भी एक कविता रही, ये पोएम था, उन्हें 1913 यानी 1913 में नोबेल प्राइज है कि विश्व स्तर पे सर्वोच्च जो पुरस्कार है नोबेल प्राइज लिटरेचर या साहित्य के लिए, वो उन्हें मिला था। तो चलिए इस पोएम को हम अब समझते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं बच्चों कि भारत 1947 के पहले अंग्रेज़ों का गुलाम था या अंग्रेज़ों के अधीन था। तो 1947 के पहले ये कविता लिखी गई थी। यह जो पोएम है 1901 यानी 1901 में एक बंगला कविता प्रार्थना के नाम से सबसे पहले ये प्रकाशित हुई थी और फिर ये दोबारा गीतांजलि में भी इसका जो अंग्रेज़ी संस्करण है वो हमें देखने को मिला। तो ये जो पोएम है रविंद्रनाथ Tagore ने भारत के आज़ादी के पूर्व लिखा था और हर एक नागरिक के तरह वो भी सपने देखते थे कि आखिर जब ये हमारा देश आज़ाद हो, हमारा देश क्या है, इंडिया या भारत, अगर आज़ाद हो तो वो उसे किस तरह की आज़ादी मिले। सिर्फ अंग्रेज़ों के चले जाने से ही क्या हमारा देश आज़ाद हो जाएगा या और भी चीज़ें हमारे देश में हो। ये जो कल्पना उनकी थी, इमेजिनेशन था, वो एक प्रार्थना के रूप में उन्होंने लिखा प्रभु के नाम यानी भगवान के नाम। सबसे पहले वो कहते हैं कि उन्हें आज़ादी किस तरह की चाहिए, आखिर उनका देश जब आज़ाद हो तो किस माहौल में हो। ऐसे माहौल में where the mind is without fear. बच्चों माइंड यानी मस्तिष्क, हमारा जो दिमाग है या मस्तिष्क है, विदाउट fear यानी बिना किसी भय के, बिल्कुल निडर हो, हमारे मन में किसी बात का, किसी व्यक्ति का डर ना हो, किसी सिस्टम का आतंक ना हो। And the head is held high. तो ये जो शब्द है head is held high, head यानी हम जानते हैं सिर, और हेल्ड यानी पकड़ के रखना, और हाई ऊंचा, यानी कि आप जब अपने सर को ऊंचा रख सके, ऐसा स्थान में हम रहे जहां हमारा सर ऊंचा हो। तो सर ऊंचा कब होता है? जब आप निडर होते हैं या फिर आपका स्वाभिमान होता है, तब हम कहते हैं कि सर ऊंचा करके चलना। तो वो कह रहे हैं कि एक ऐसे स्थान पर हमारी आज़ादी के बाद हम खुद को पाए जहां हमारा जो दिमाग है वो किसी भी डर से बिल्कुल बेखबर हो, उसे किसी प्रकार का डर ना हो और हमारा सिर बिल्कुल ऊंचा रहे, फ़क्र से ऊंचा रहे। तीसरी लाइन में वो कहते हैं where knowledge is free. Knowledge यानी ज्ञान, ज्ञान हमें निःशुल्क मिले या मुफ्त मिले। तो निःशुल्क ज्ञान का अर्थ ये है कि ज्ञान सभी के लिए बराबरी से होना चाहिए। पर हम देखते हैं कि कभी बेटा बेटी में फ़र्क किया जाता है, कभी ऊंच नीच जाति के हिसाब से फ़र्क होते हैं, कभी पैसों के हिसाब से जो ज़्यादा पैसे वाले हैं उनको अच्छे विद्यालयों में पढ़ने का अवसर मिलता है, जिनके पास पैसा नहीं है उन्हें छोटे विद्यालयों में पढ़ने का अवसर मिलता है। तो वो कहते हैं कि मुझे एक ऐसे सिस्टम में हमारे देश के नागरिकों को देखना है जहाँ पे ज्ञान ऐसे पैसों में, जाति में या जेंडर में यानी कि लिंग के भेदभाव से बिल्कुल मुक्त हो। Where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls. अब ये दो जो लाइन्स है ना बच्चे, एक साथ इसको पढ़ने से अर्थ निकलेगा।
पोएट कहते हैं वेयर द वर्ल्ड यानी जहाँ हमारी दुनिया, जहाँ पर हम आज़ाद होंगे, has not been broken up into, ये टुकड़ों में ना बटा हो। फ्रैगमेंट्स जो वर्ड है ना, फ्रैगमेंट्स यानी टुकड़ों, has not been broken up into fragments यानी कि हमारी दुनिया फ्रैगमेंट्स या टुकड़ों में ना बटी हो। क्यों? By narrow domestic walls. Domestic यानी घरेलू और नैरो यानी संकीर्ण या सकरा। तो आखिर किसी भी दुनिया के टुकड़े नैरो डोमेस्टिक वॉल से कैसे होंगे यदि पूछूं तो आप सोचिए, अंग्रेज़ तो बाहरी थे, लेकिन हमारे देश में खुद हम आपस में भी उस वक्त लड़ रहे थे, आपस में जाति के आधार पे, धर्म के आधार पर। तो वो कहते हैं कि ये जो छोटे मोटे घरेलू ये जो झगड़े हैं, जिस वजह से वॉल या दीवार खड़ी हो गई है, वो मौजूद ना हो हमारे बीच में, ऐसी आज़ादी हमें दिला दे। फिर अगले लाइन में कहते हैं where words come out from the depth of truth. बच्चों डेप्थ यानी गहराई और ट्रुथ यानी सच्चाई, यानी कि हमारे जो शब्द हैं वो खोखले ना हो, वो सिर्फ कहने के लिए हम ना कहें, बल्कि हमारा हर एक शब्द बिल्कुल सच्चा हो और सच्चाई के गहराई से निकल कर आए, यानी लोग उस देश में सच कहे, वो झूठ का सहारा न ले। और कैसे दुनिया की कल्पना वो करते हैं, देखो, वेयर टायरलेस स्ट्राइविंग, लगातार बिना रुके कोशिश करने को हम कहते हैं striving, stretches its arms towards perfection. तो ये दो पंक्ति भी एक साथ पढ़ने पर अर्थ देता है कि ऐसी दुनिया जहाँ लगातार कोशिशों से हम जब अपना हाथ को आगे बढ़ाए, स्ट्रेच यानी फैलाना और आर्म्स यानी बाहें, हमारी बाहें आगे फैलेंगी तो हमें क्या मिलेगा? परफेक्शन। किसी भी कार्य में हम निपुण हो जाएंगे। तो वैसी एक दुनिया जहाँ हर एक व्यक्ति कोशिश करे बिना बहाने कि वो किसी कार्य को निपुणता से कर सके, ऐसी दुनिया की कल्पना वो, इमेजिनेशन वो कर रहे हैं। और where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit. अब ये तीन पंक्ति को मिलाकर हम समझने का प्रयास करते हैं। पोएट Tagore कह रहे हैं कि ऐसी जगह, वेयर यानी जहाँ, तो जहाँ the clear stream of reason, reason यानी कारण, यानी कारण का जो बिल्कुल साफ एक झरना है या जो रास्ता है वो कहीं भटक ना जाए। Not lost its way, lost यानी खोना, लेकिन नॉट लग गया यानी कि वो चाहते हैं कि हमारी जो तर्क है या तर्क करने की शक्ति है वो खो ना जाए। किसमें खो जाए? Into the dreary desert sand of dead habit. अब ये जो बिल्कुल मायूस करने वाला एक रेगिस्तान के समान हमारी आदतें हैं, डेड हैबिट। डेड हैबिट हम कहेंगे ऐसी आदतों को जिसमें कोई तर्क नहीं है, हम सिर्फ उसका पालन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें किसी ने कहा है और पीढ़ी दर पीढ़ी वो चली आ रही है। हम उसका सवाल जवाब नहीं करते, हम पूछते नहीं हैं कि आखिर ये आदतें क्यों हैं, आखिर ऐसी जो रीतियाँ ऐसी हमारे समाज में हैं, आखिर इसका क्या कारण है, और हम उसका सिर्फ पालन करते जाते हैं ये सोचकर कि ऐसा ही लोग करते आए हैं तो हमें भी करना है। तो वो कह रहे हैं कि हमारी जो तर्क करने की शक्ति है वो खो ना जाए इस तरह के रेगिस्तान में, जहाँ कि हम अपनी आदतों को पुरानी आदतों के साथ में ताल से ताल मिलाकर हम चलते रहे और हम सवाल ही ना करें कि आखिर क्यों। यदि कोई कहता है कि लड़कियों को नहीं पढ़ना चाहिए तो हमें हिम्मत होनी चाहिए सवाल करने की कि क्यों, आखिर बेटियाँ क्यों ना पढ़े। अगर कहते हैं कि दहेज लेना सही है तो हमें सवाल करना है कि आखिर क्यों। तो ये सब जो चीज़ें हैं, जो परंपराएं हैं, जो कहीं ना कहीं अब इनका कोई वजूद नहीं है, इनका कोई अर्थ नहीं निकलता, अगर वैसे परंपराओं को हम निर्वहन कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि एक ऐसे जगह पे मेरे देशवासियों को आप जगाओ, उनको जगाओ यानी उनको लाओ जहाँ पर वो तर्क कर सके कि आखिर ये सब चीज़ों की मान्यता क्यों है। और where the mind is led forward by thee, और एक ऐसी जगह जहाँ हमारा मस्तिष्क, माइंड यानी दिमाग, आपके द्वारा आगे ले जाया जाए। बच्चों टी एच ई ई दी इसे पढ़ा जाता है। ये दी यानी ये पुराने समय में अंग्रेज़ी में यू को हम दी कहते थे, यू यानी आप। और जब भी किसी अंग्रेज़ी अक्षर में पहला बड़ा हो और दी हो तो आप जाने कि ये भगवान को संबोधित करता है, परमेश्वर को। तो वो परमेश्वर को कहते हैं यदि आप हमें लीड करेंगे यानी कि आपके कहे अनुसार हम आगे बढ़ेंगे तो खुद ब खुद हमारे जो सोच हैं वो एवर वाइडनिंग यानी कि खुले विचार, खुले विचार या एवर वाइडनिंग थॉट हो जाएँगे और हमारे जो कर्म है, एक्शन है, वो भी सही होंगे। यदि हम सही रास्ते में चलते हैं और परमेश्वर के बताए हुए रास्ते पे चलेंगे तो वो कह रहे हैं कि आप हमें रास्ता दिखाए प्रभु, ताकि हमारी जो थॉट है या विचार है वो बिल्कुल खुले हो, हमेशा खुले रहे, एवर वाइडनिंग हो, एंड एक्शन, और हमारे कर्म भी। और इतनी चीज़ें कहने के बाद अंतिम दो लाइन में वो कह रहे हैं कि ये सारी चीज़ें जिस जगह पर हो वो जगह तो स्वर्ग ही हो सकती है। तो स्वर्ग का अंग्रेजी है heaven. Into that heaven of freedom, ऐसे एक आज़ादी के स्वर्ग में जहाँ सिर्फ हम अंग्रेज़ों से मुक्त नहीं होंगे, हमारा पूरा विचार बदल जाएगा, हमारे बीच के मनमुटाव ख़त्म हो जाएंगे, भेदभाव ख़त्म हो जाएंगे, ज्ञान हमारा बहेगा, हम पुरानी दकियानुसी सोच को आगे लेकर नहीं आएंगे। वैसे स्वर्ग में my father, यहाँ भी एफ कैपिटल है, यानी कि यहाँ पे पिता परमेश्वर के लिए ये डिनोट कर रहा है, मेरे पिता, लेट माई कंट्री अवेक, मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ कि मेरे देश को ऐसे स्वर्ग में आप जगाओ या आप लोगों को ऐसे जागृत करो कि मेरा देश स्वर्ग बन जाए और जहाँ आज़ादी हर चीज़ की हो, सिर्फ अंग्रेज़ों से आज़ाद ना हो, हमारा माइंड निडर हो विदाउट fear, हमारा सर ऊंचा हो, ज्ञान बिल्कुल सबको एक बराबर मिले, कोई तरह के भेदभाव ना हो, सच्चाई का साथ हम दे और हम कोशिश करें मिलकर कि हमारा सब काम बिल्कुल सही और निपुण हो और हमारी सोचने की शक्ति ख़त्म ना हो। पुरानी जो आदतें हैं जिनका कोई वजूद नहीं है या कोई तर्क नहीं है, वैसे आदतों को हम छोड़ें और हमारा जो भी सोचने की शक्ति है वो आपके द्वारा खुले विचारों की ओर हम ले चले और ताकि हमारे कर्म भी वैसे हो, तब वैसे स्वर्ग में आप यदि हमारे देशवासियों को जगाएंगे तो प्रभु यह मेरी प्रार्थना है, ये मेरी प्रेयर है। तो अब आप समझ चुके होंगे कि इस पोएम को जब कवि ने यानी कि रविंद्रनाथ Tagore ने बंगला में लिखा था तो वो प्रार्थना क्यों लिखे होंगे, क्योंकि वो प्रार्थना कर रहे थे और किससे, दी या फादर यानी कि गॉड से। तो आशा करती हूँ कि ये पोएम आप समझ चुके होंगे और फिर आप इसके आधार पे इसके सवाल जवाब भी बना लेंगे।